आज हम आपको लेकर आया है बहुत ही बैतरी साप्रेंग आर आज हम आपको साथ हैं प्रफलिक स्कूल के चैनल पर जिसमें कि आपको सिखा जाता है रोज की रोज कुछ ना कुछ वीडियो जाता है कि आपके जो पर से आपको पढ़ा ही जाए तो प्यारे बच्चे आज हम लेकर आएं आपको सेकंड क्लास की वुक सामाजक दरपण किताब का नाम है और इसका चैप्टर है 7 यान की पार्ट नमबर 7 जिसका नाम है जल और जल के बारे हम आपको पढ़ाएंगे भी बुक पढ़ना सखाएंगे आपको तो बेरवचों सब आप जानते हैं कि जल की कितनी वैली हुमारे जीवन में होती है कहा जाता कि जल है तो कल है जल ही जीवन है ऐसा भी कहते हैं यह हकीकत बात है कि जल बहुत महत्पूर हमारे सरीर का हमारे जीवन का और इस प्रकृती का एक बहुत ही महत्पूर एक भाग है बहुत महत्पूर एक चीज है जो कि बहुत ही आवस्चक है इसको हमें किताब पढ़ना और किताब से पढ़ पढ़ के आपको समझाते हैं किस पार्ट में किस तरह से किसी लेखक में कितना सुन्दर हमें संदेश दिया है जल के वारे में हमें जयन करें दी हैं तो प्यार बशुर्व करते हैं इस पार्ट की रेडिंग तो ध्यां जा सभेते सब्दों पर ध्यान देंगे और किसे पड़नों उसके पर देंगे चली स्टार्ट करते हैं गखे लगया जल हमारी मूल मूल मैंने जो ज़रूरी आभसक्ता होते हैं यह नहीं मेंन हैं थी नहीं कह सकते हैं। जासे कि आपने अब इश्मना होगा कि अभी चंद्राद्री जो है चंद्रमा पर पहुंच गाई वहां कुछ लोग बताते हैं जल नहीं है वह जीवन नहीं है। तो आप हमारे दर्टी तो एक जल काई गिए गिरा है, जली गिरा ही वी बहुत सारा जले है यह आपर जीवन संबव है, कोई भी प्राडी जल के बिना जीवित नहीं रह सकता, कोई भी प्राडी मतल्य थाजीव चाहिais पेड़ हो चाहिए पौधे हो चाहिए जीव हो चाहिए मनसे अगर जल नहीं मिला तो वो जिन्दा नहीं रहे सकता ब्रक्षों तथा पॉधों के लिए भी जल आवश्यक देखे कैसे लगाई आवश्यक बिना जल के पॉधे भोजन गिराण नहीं कर सकते या निकि जल नहीं मिले तब उनको भोजन प्राप्त नहीं हो सकता कि धर्ति के अंदर नमी होती है नमी में क्या होता है जल होता है तो उसके मादन से पौदे अपनी जड़ों के द्वारा बोजन परात करते हैं मनस अवं प्रक्षी ही नहीं वरन वरन का मतलब बलकि प्रतेक जीवधारी प्रतेक दुख कैसे लखा हुआ देखो प्रादता या प्रतेक जीवधारी के मतलब बलता है सजीव जीव जो भी सजीव होते हैं जल के द्वारा ही प्यास बोजाता है आगे लिखाए पैरे बच्चो दिन भर हम अपने अनेक कार्यों में जल का अप्यों करते हैं जैसे सुबह उड़ते ही हम हात मुँ जल सेध होते हैं कपड़े होने करने कल लिए पहने की आवस् romance करनेके जरुद पढ़ती हैं कल कार खानों के लिए भी पाणिया वगरा जो भी कारुकार quedarा होती हैं वह सारे पानी में बड़ी नदियों पर बांध बना जाते है तो बिद बनाने में जल ही काम आता है जल की प्राप्ति मुक रूप से हमें वर्सा दौरा होती है कितनी वर्सा जल का मुकि सरोत है तो वर्सा का जल नदियों तालावों तथा जीलों में एकत्र हो जाता है एकत्र मतलब एकटा हो जाता है वर्सा का जल आपने देखा हो जहाँ खाली जगावती हमाँ भर जाता है और नदियों का जल बहकर समद्र में पहुंच जाता है कुछ जल भूमी में समा जाता है को लोग कुछ जल को जमीना सोख लेती अपने अंदर उसे हम कहते है भूमी गत जल जमीन के नीचे गजल होता है उसे भूमी गजल कहते हैं इसे कुगों के दोरा नल कूपों के दोरा नल कूप जानते हैं न बोरिंग होता है इंजन जैसे चलता है खेतों में पानी निकालते हैं पंपसेट वगरा उसको कहते हैं यह टूबेल वगरा तता हैंड पंपों के दोर कि अग्टी मिली होती है नहीं होता है इसे जल को बिसेस विदीयों के द्वारा यहनी कि कई तरीक नहीं को साफ किया जाता है तब हम इसका प्रयोग पीने के लिए करते हैं में बड़े बड़े नगर दिल्ली है वंबई है वहाँ पर इस तरह का पानी पिरिफाई करके साफ करके और जो नल होते हैं पंप होते हैं घरों में टंकियां लगी होती है उनमें भेज़ा जाता है पंपों तथा नलों द्वारा निकाला हुआ जल साफ होता है अशुद्ध जल है ना कभी-कभी दामी ऐसे धा बना देते हैं तो उसको भी अशुद्ध जल में बीमारी के कीटाडू कीटाडू की चोटे-चोटे जीव होते हैं कीडे टाइप के जो हानी कारक होते हैं वो बीमारी पाइदा करने वाले होते हैं तो कीटाडू को मारने के लिए जल में केलोरीन डाली जाती है केलोरीन एक दबा का नाम है जिससे जल सुद्ध हो ज मतलब इसे बरवाद ना करें बेकार का खर्च न करें जल को सदय साफ बरतन चाहिए पीने का ज़ल हमें सा जो पानी रखते ही हम घड़ों में साफ बरतन चाहिए घड़े में रखेंगा तो बहुत बढ़ी आए क्योंकि घड़ा मिट्टी का होता है पानी के अंदर के बादे ने करनी जाहिए बच्चो आगे देखो एन्त में लिखा है साफ तता हैंडल वाले बरतन में जल रखना चाहिए जल को दककर छाहिए है समने कोई कूडा ना पड़े धूल मिट्टी ना पड़े जल की एक एक 봤еж मूल लुगा है लिखाया जल की एक एक बूंद मुल्यवान है बहमूल है इसका प्रयोग देखो बच्छों किया लखा कितना पराशब्द है तोड़ तोड़ के पढ़ेंगे साव प्रधानी और जी लखाया पूरवक इस तरह से तोड़ तोड़ के पढ़ लेंगे साव धानी पूरवक यानि कि जल का प्रयोग हमें साव धानी पूरवक करना चाहिए कुछ बच्छे क्या करते हैं एक बाल्टी की जरूत है और दो बाल्टी निकाल लेते हैं और उसको बेकार में बाहा देते हैं मच्छो आजसे हम ऐसा नहीं करेंगे और क्योंकि अभी बताया गया कि जल ही जीवन है तो जल को बिर्थनी गवाएंगे और जल का सदब्गे जितना में चाहिए उतना ही नल से निकालेंगे बेकार नहीं बाहेंगे जिससे कि वो जल कभी हमारे और काम आ जाये यालिए पह कुछ नदीवी एक जल का स्रोत है जिससे उस जल को बहुत सारे जीव जन्तु पस्वक्षित पीते हैं तो उनको कोई अपने पूबलिक स्कूल साथ और अच्छा अच्छा तो प्यारे बच्चो अभी आपने देखो पढ़ा यह जल नामक जो पाठ है वो पढ़ा इसे बहुत सारी जानकार्णियां दे गई हैं प्यारे बच्चो हमें अब ध्यान रखना है कि जल को हमें विर्थ नहीं कमाना है और गंदगी को कूड़े गूड़ा कच्रा जो गंदगी होती है वो जल में नहीं डाल लिए नदियों में नहीं डाल लिए क्यों नदियों में बहुत सारा जल होता है बहुत सारे पश्चुबक्षी जी बियंतों पानी को पीते हैं और बीमारी ना हो वो बीमार ना पड़ उनको कुछ रोग ना हो इसलिए बचो नदियों में कूड़ा नहीं डार लाए कोहें जल भारा हुआ ताल्न भगड़ा में तो महां भी हमें गंदगी नहीं करना है और जल को ज़ितना हमें चाहिए उत्ना हैं से निकालेंगे उत्न इन से बात को धना रखेंगे अब प्यारवचा हमें उम्मीद आपको अच्छी तरह से समझ में आगे होगा जल के बारे में और अब हम आपको थोड़ा सा होंबर देते हैं शारे बच्चे जो इस वीडियो को देख रहे हैं जो पढ़ रहे हैं इसकी मात्यम से इस पार्ट को जो जो से बोल बोल के पढ़ेंगे अपने घर पे जो आपके बड़े हैं चोटे हैं मम्मी हैं पापां को पढ़के सुनाएंगे और ऐसी ही और जानकारी लेने के लिए ऐसी और वीडियो देखने के लिए आपको अपने इस आरपी पुब्लिक स्कूल जोगिठेर जो चैनल इस तरह के अच्छे जानकारी घर पाे और अगले वीडियो तक वुणे रहीए और साथ तब टक लिए धन्यवाद